Hello friends, welcome to Umang Study YouTube channel. Friends, मैं करुणाकर आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज के पांचवें वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग एपिसोड वन के बचे हुए जीएस के क्वेश्चन को देखेंगे और साथ ही जो बचे हुए reasoning के क्वेश्चन थे उसे भी कवर करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, अंडमान और निकोबार के रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो अंडमान निकोबार तो आप जानते हैं यूनियन टेरिटरी है और यह एक द्वीप समूह है। द्वीप मतलब समझते होंगे आइलैंड, जो चारों तरफ से सब, सब पानी से घिरा रहता है। तो यही समुद्र में अवस्थित है हमारा अंडमान निकोबार जो है यूनियन टेरिटरी, वो द्वीप समूह है। उसी में एक द्वीप है रॉस द्वीप। तो उसका पहले नाम था रॉस द्वीप, बट अभी उसका नाम चेंज करके नया नाम दे दिया गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। तो क्वेश्चन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। दोस्तों, इसके साथ ही एक चीज़ और आप याद रखें कि अंडमान और निकोबार में जो एयरपोर्ट था, अंडमान निकोबार एयरपोर्ट, उसका भी नाम बदल करके रख दिया गया वीर सावरकर एयरपोर्ट। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये सूचना आयुक्त आप समझते होंगे, एक जो एक्ट है RTI, right to information act, जिससे कि कोई भी व्यक्ति किसी तरह का इन्फॉर्मेशन मंगाता है, जैसे वो किसी सरकारी डिपार्टमेंट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हो, जैसे आप लोग ही कोई एग्जाम देते हैं, आपको फेल कर दिया जाता है, तो आप अपना कॉपी मंगा करके चेक करते हैं कि मैं वास्तव में फेल हूँ या नहीं हूँ, मेरे साथ गलत किया गया। तो वो जो सूचना का अधिकार कानून है, उसी में अगर किसी तरह का ये होता है, डिस्प्यूट होता है, जैसे किसी स्टेट गवर्नमेंट को आपको इन्फॉर्मेशन मांगे, वो आपको प्रोवाइड नहीं करा रहा है, या फिर आप कि, किसी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन, एनजीओ वगैरह से अगर कोई इन्फॉर्मेशन मांग रहे हो, वो इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड नहीं कराया जा रहा है, तो उससे रिलेटेड जो डिस्प्यूट होता है उसे आप विवाद को सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन में यानी मुख्य सूचना आयोग में दायर करते हैं और वहाँ से उस पर सुनवाई होती है। तो यह जो होता है मुख्य सूचना आयोग, इसमें दस इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहते हैं और एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर रहता है। अभी हाल ही में भारत सरकार ने नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर बनाया है बीमल जुल्का को। बाई चांस ये क्वेश्चन पुराना लिया गया यहाँ, ये पहले सुधीर भार्गव थे, लेकिन अब इनका स्थान ले लिया बीमल जुल्का। तो आप लेटेस्ट याद रखिए, क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बीमल जुल्का। इसके अलावा एक चीज़ और आप याद रखेंगे, जो सीवीसी होता है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन यानी केंद्रीय सतर्कता आयोग, तो उसके अभी आयुक्त बनाए गए हैं संजय कोठारी। तो ये नाम भी आप याद रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चितवन राष्ट्रीय उद्यान किस देश में अवस्थित है? तो यह है नेपाल में, यानी क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, Nepal. Nepal के बारे में तो जानते होंगे, राजधानी है काठमांडू, और काठमांडू में ही अभी सार्क का मुख्यालय भी है। और साथ ही नेपाल और बांग्लादेश में भी कुछ ही दिन पहले मुक्त व्यापार समझौता भी हुआ था। तो इतनी चीज़ें याद रखेंगे। वहाँ का भी राष्ट्रपति है विद्या देवी भंडारी और प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब शुरू की गई थी? तो पहले तो आप इस योजना के बारे में जान लीजिए। ये जो योजना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, यह भारत में जो सेक्स रेशियो है, जेंडर रेशियो, उसे कम करने के लिए, अभी जो भारत का सेक्स रेशियो बहुत ज़्यादा था 2011 के जनगणना के अनुसार, उसको कम करने के लिए ये स्कीम भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लागू किया गया था 2015 में। और इस योजना के तहत बहुत सारे पहल किए गए और लड़कियों के कल्याण के लिए, वेलफेयर के लिए। ये योजना डेट में 22 जनवरी 2015 को स्टार्ट की गई थी। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, 22 जनवरी 2015। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तमिलनाडु में के मंदिरों में निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य उत्पन्न हुआ था? मंदिरों का मतलब शास्त्रीय नृत्य होगा और तमिलनाडु का शास्त्रीय यानी क्लासिकल डांस है भरतनाट्यम। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भरतनाट्यम। अच्छा, एक चीज़ मैं शास्त्रीय नृत्य बोला यानी क्लासिकल डांस, इसमें क्या अंतर है? क्लासिकल डांस और फोल्क डांस में क्या अंतर है? एक तो क्लासिकल डांस जो होता है वो नृत्य कला अकादमी और भारत सरकार की जो है वो उसे नोटिफाइड करती है, और इसमें कुछ और भी अंतर होता है, जैसे उसका एक स्पेशल पोशाक होता है, स्पेशल ओकेज़न होता है और स्पेशल जगह पे परफॉर्म किया जाता है। ये सब होता है क्ला, क्लासिकल डांस का ये क्वालिटी। और जो आपका फोल्क डांस होता है जैसे विदेशिया, ढिमसा, झूमर, ये सब, तो ये सब किसी भी अवसर पे जैसे शादी में भी कोई डांस करता है, वो सब होता है फोल्क डांस। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जनवरी 2019 को किस राज्य को एक अलग उच्च न्यायालय मिला जो कि भारत का 25वां उच्च न्यायालय है? तो ये चीज़ आप ध्यान दे करके याद रखेंगे, पहले भारत में 24 ही उच्च न्यायालय था टोटल 28 स्टेट में, लेकिन अभी वर्तमान समय भारत में 25 उच्च न्यायालय होगा और 25वां उच्च न्यायालय जो है वो आंध्र प्रदेश में बना। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, Andhra Pradesh. By chance Andhra Pradesh में कहा तो उसका जो प्रस्तावित कैपिटल है अमरावती, वहीं पर बना है। अच्छा, आंध्र प्रदेश के बारे में आपको एक और बात बता दूं कि आंध्र प्रदेश के 3 कैपिटल प्रस्तावित है, अमरावती, विशाखापत्तनम और कुर्नूल। अच्छा, एक चीज़ और आप याद रखें कि आंध्र प्रदेश का जो विधानमंडल वो द्विसदनीय है, यानी उसमें विधान परिषद भी है और विधानसभा भी है, लेकिन अभी उसका विधानसभा विधान परिषद को हटाने की प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, railway बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में निम्नलिखित में से किसने कार्यभार संभाला? इनको कार्यभार संभाला बहुत दिन हो गया, लेकिन अभी भी वर्तमान से वही अध्यक्ष है, तो आप नाम याद कर लीजिए, वी के यादव। क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D, V K Yadav, Vinod Kumar Yadav. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उमरेड पौनी करंधला वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो ये अवस्थित है महाराष्ट्र में। क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैप्टन हॉकिंस किस वर्ष में पहली बार जहांगीर के शाही दरबार में आया था? तो ये जो है कैप्टन हॉकिंस, ये ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी अंग्रेज की, उसका एक प्रतिनिधि बनकर के भारत आया था और ये भारत आया था 1608 ईस्वी में सूरत बंदरगाह पे पहुंचा था। और 1608 में भारत पहुंचने के बाद अगस्त में, 1608 के अगस्त में आया था, 24 अगस्त को। और ये जहांगीर जो थे तभी के मुगल सम्राट, उनके दरबार में गया था 1609 ईस्वी में परमिशन के लिए, वहाँ व्यापार शुरू करने के लिए। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1609। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहला प्रिंटिंग प्रेस किसने स्थापित किया था? तो ये प्रिंटिंग प्रेस है जो पहले पहले बार भारत में आया था 1856 में और इसे लाया था पुर्तगालियों ने और स्थापित किया गया था गोवा में। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पुर्तगाली। एक्चुअली जो ये पुर्तगाली मिशनरी थे वो अपने धर्म को प्रचार करने के लिए, जो क्रिश्चियन थे वो अपने धर्म का प्रचार करने के लिए प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना की थी और वहीं से हमारे देश में प्रिंटिंग प्रेस के विकास का चरण स्टार्ट हो गया। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा अभी ऑप्शन नंबर डी।
चलिए अब reasoning के क्वेश्चंस को देख लेते हैं। reasoning का पहला क्वेश्चन, आगा खां कप का संबंध जैसे हॉकी से है उस तरह से चार मीनार ट्रॉफी का, का संबंध किससे? ये एनालॉजी का क्वेश्चन मैंने बताया, जो रिलेशन यहाँ है वो रिलेशन को आपको यहाँ अप्लाई करना है। तो आगा खान का, आगा खां कप जो है वो हॉकी का एक टूर्नामेंट है। उसी तरह से जो चार मीनार कप है ये एथलेटिक्स का एक कप होता है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number B, athletics. Actually athletics में बहुत सारे गेम आते हैं तो उसी का एक कप है चार मीनार ट्रॉफी। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पी आर ओ एस सी को ये लिखा जाता है तो ड्विंडल को क्या लिखा जाएगा? तो इसमें तो आप पहले ये समझिए कि कोड क्या है। तो कोड है जैसे पी का पोजीशन है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन के दोनों संख्या को जोड़ करके सात लिख दिया, छः और एक सात। ऐसे ही आर का पोजीशन है एटीन, तो एटीन के दोनों संख्या को जोड़ करके यहाँ पे लिख दिया नौ। फिर ओ है, ओ का पोजीशन है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन को जोड़ करके लिख दिया छः। तो इसी तरह से इसका कोड है। तो आइए आप इसको अप्लाई कीजिए ड्विंडल पर। डी, डी का पोजीशन है फोर, तो चलिए पहला लेटर फोर है। आप इसमें कोई ऑप्शन में भी देखते चलेंगे। डब्लू, डब्लू का पोजीशन है ट्वेंटी थ्री, इसमें आप तीन और दो को जोड़िएगा तो ये हो जाएगा पाँच। ऐसा ही आप देख लीजिए आई, आई का पोजीशन नाइन, तो नाइन का नाइन रह जाएगा। और इसके बाद है एन, एन का पोजीशन होता है चौदह, चौदह है तो जोड़ करके देखिए चार एक पाँच। ऑप्शन में भी देखते रहिए कि चार पाँच नौ पाँच किस में आ रहा है, चार पाँच नौ पाँच सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा यहीं से ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतीकों के सही सेट का चयन करें। तो इस क्वेश्चन में क्या करना है कि ऑप्शन के जो ग्रुप्स दिए हुए हैं मैथमेटिकल एक्सप्रेशन के उसे यहाँ डालना है और जो फिट बैठ जाता है उसे आंसर करना है। तो मैं बताया था इसमें टेक्निक के पहले आप भागा को लीजिए। जैसे यहाँ पे आप देख लीजिए कि भागा कहाँ कहाँ सेट कर सकता है। एक तो पहले पोजीशन पे यहाँ पे भागा सेट कर सकता है, लेकिन पहले ऑप्शन में कहीं भी पहले नंबर पे भागा नहीं है। तो आप देखिए दूसरे नंबर पे, क्योंकि इसको नॉर्मली कोशिश कीजिए फ्रैक्शन में नहीं जाना चाहिए, इंटीजर में जाना चाहिए। तो दूसरे जगह छः तीन से करता है, तो यहाँ पे भागा हो सकता है। क्या ऑप्शन में है यहाँ पे? हाँ, दूसरे, दूसरे नंबर पे है भागा, तो इस ऑप्शन को ट्राई कर लेते हैं। तो अब आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, चौबीस गुने छः भागा तीन प्लस दो। और बोडमा से आप क्रिया कीजिए तो पहले भाग का क्रिया होता है यानी चौबीस और ये दो हो जाएगा तो चौबीस दूनी अड़तालीस और दो पचास। तो पहला ही ऑप्शन आपका फिट बैठ गया, तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विषम को ज्ञात कीजिए। इसमें जो ऑड है उसे चुनना है। आंध्र प्रदेश, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र। तो इसमें देखो दो रीजन लग सकता है, एक तो बाकी सब जो है सारे स्टेट और जम्मू कश्मीर जो है अभी के हिसाब से यूनियन टेरिटरी, लेकिन जब ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में उस समय क्या था कि तो बाकी सभी सीमावर्ती राज्य थे और छत्तीसगढ़ जो है लैंड लॉक्ड राज्य है, जो चारों तरफ से किसी न किसी राज्य से जुड़ा हुआ है, तो उस हिसाब से छत्तीसगढ़ आंसर किया गया था, लेकिन अभी के हिसाब से जम्मू कश्मीर भी आंसर हो सकता है। तो आप दोनों चीज़ को ध्यान रखेंगे। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रौनक ने एक व्यक्ति का परिचय देते हुए कहा कि वह मेरे पिता के पुत्र का इकलौता पुत्र है, रौनक उससे किस कैसे संबंधित है। ये आ गया ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन। मैंने बताया था कि एरो डायग्राम पे आपको कैसे बनाना है। तो आप देख लीजिए, जैसे रौनक, रौनक बात कर रहा है, रौनक किसके बारे में बता रहा है कि किसी आदमी के बारे में कि वह मेरे पिता के पिता का इकलौता पुत्र है, यानी यह इसके पिता, रौनक के फादर ये हो गए, और इसके पिता के पिता, इसके पिता का पिता हो गया ग्रैंडफादर, और उसका इकलौता पुत्र, इकलौता पुत्र का मतलब वही आदमी यानी उसका पिता हो जाएगा। तो पूछ रहा है क्वेश्चन में रौनक उससे किस तरह संबंधित है, रौनक संबंधित है यानी ये इसके फादर के बारे में बात किया जा रहा है और रौनक उसका बेटा हो गया, तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा पुत्र, ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये साइलोगिज्म का क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दिया हुआ है और उससे आपको कंक्लूजन निकालना है। तो पहला स्टेटमेंट है सभी अंगूठी छड़ी है, ऐसे लिख लीजिए आपको, जैसे अंगूठी को हम लोग रिंग लिखते हैं। चलिए, सभी अंगूठी छड़ी है यानी सभी अंगूठी, अंगूठी जितना भी होगा ये सब इस छड़ी हो जाएगा, छड़ी को स्टिक लिख देते हैं, ठीक है। अब है कोई छड़ी भवन नहीं है, यानी कोई छड़ी ऐसे लगा दीजिए इसको टिक, कोई छड़ी जो है वो भवन नहीं है, यानी स्टिक का पूरा भाग भवन नहीं है। अब आइए कंक्लूजन को देखते हैं। पहला कंक्लूजन है कुछ अंगूठी भवन है, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया क्योंकि सारे अंगूठी एक तो छड़ी है और कोई भी छड़ी ही भवन नहीं तो अंगूठी कहाँ से भवन हो गया, तो पहला ऑप्शन जो है वो गलत हो जाएगा। और दूसरा ऑप्शन है बोल रहा है कुछ भवन छड़ी है, जबकि यहाँ पे क्लियर लिख दिया है कि कोई भी छड़ी भवन नहीं, यानी कोई भी भवन भी छड़ी नहीं है, तो तो दोनों का दोनों गलत हो जाएगा, यानी क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ना तो एक का अनुसरण करता है ना दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीन तीन संख्या दिया है और उसमें सब संख्या जो है एक दूसरे से संबंधित है किसी न किसी तरह से, तो उसमें जो विषम है उसे चुनना है। तो यहाँ जो है पहला संख्या उनचास, ये चार घट करके पैंतालीस हो गया और फिर छः घट करके उनचालीस हो गया। सेकेंड में देखिए कि तिहत्तर जो है पाँच घट करके अड़सठ हो गया, फिर पाँच घट करके तिरसठ हो गया। ऐसे ही चौरासी में क्या है कि पाँच घट करके नवासी हो गया और पाँच घट करके चौरासी हो गया है। फिर है कि छियासठ जो है वो पाँच घट करके इकसठ हो गया, इकसठ पाँच घट करके छप्पन हो गया है। तो यानी बाकी सब में पाँच पाँच का अंतर है फर्स्ट सेकंड और थर्ड में, लेकिन फर्स्ट में जो है कोई रेगुलर अंतर नहीं, चार और छः का अंतर है, यानी पहला ही ऑप्शन जो है विषम है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत जिस तरह से संबंधित है हॉकी से, उसी तरह श्रीलंका किससे संबंधित है? तो ये हो गया एनालॉगी का क्वेश्चन, यानी भारत जो है तो भारत का क्या है हॉकी, हॉकी यहाँ का राष्ट्रीय खेल है, उसी तरह से श्रीलंका श्रीलंका का राष्ट्रीय खेल है वॉलीबॉल। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, वॉलीबॉल। तो कुल मिलाकर के ये एक तरह से जीएस का क्वेश्चन रह गया। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुराग की बाईं ओर से स्थिति एक्स स्क्वायर और दाईं ओर से पच्चीसवीं है और छात्रों की कुल संख्या टेन एक्स है, फिर कुल छात्रों की संभावित संख्या ज्ञात कीजिए। तो ये हो गया है एक्चुअली सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, यानी रैंकिंग का क्वेश्चन इसको समझ लीजिए। तो एक फॉर्मूला आप रैंकिंग में जानते होंगे कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कैसे निकाला जाता है, तो बाएं से किसी का रैंक और दाएं से किसी का रैंक अब माइनस वन करके। तो यहाँ पे अनुराग की बाएं की रैंकिंग दी गई है एक्स स्क्वायर, ठीक है, और दाएं से रैंकिंग दी गई है पच्चीस, और अगर इसमें से माइनस वन कर देंगे टोटल छात्रों की संख्या निकल जाएगी जो कि दिया हुआ है टेन एक्स, ठीक है। तो अब ये समझ लीजिए एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया। अब इसको अब इधर ले आइए, x square minus ten x और प्लस चौबीस ये हो गया। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गया, इसको सॉल्व कीजिए, इसका रूट क्या आ जाएगा छः और चार, तो छः और चार इसका रूट आ गया और टोटल संख्या दिया हुआ है टेन एक्स, तो टेन एक्स का मतलब एक तो हो गया, या छः साठ भी हो सकता है संख्या, या फिर इसका संख्या चालीस भी हो सकता है। तो क्वेश्चन में देख लीजिए, क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर एक है साठ और सेकंड है चालीस। और डी में ऑप्शन दिया ए एवं बी दोनों, तो संभावित संख्या पूछ रहा है तो संभावित संख्या तो दोनों हो सकता है। क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, लड़कियां कक्षा में मौजूद लड़कों की संख्या से तीन गुना अधिक है, यानी अगर लड़का का संख्या एक्स है तो लड़कियों का संख्या है थ्री एक्स, ठीक है। कक्षा में छात्रों की संख्या 160 है, यानी एक्स प्लस थ्री एक्स बराबर वन सिक्सटी दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप एक्स का वैल्यू निकाल सकते हैं, एक्स प्लस थ्री एक्स यानी फोर एक्स बराबर सिक्सटी, तो एक्स बराबर फोर्टी। यानी यहाँ से ये पता चलता है कि जो हम लोग लड़कों का संख्या यानी एक्स माने थे ना लड़कों का संख्या, और एक्स का वैल्यू चालीस यानी क्लास में चालीस लड़के हैं और बाकी बची एक सौ बीस जो होगी लड़कियाँ होंगी। और अब आगे क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कक्षा प्रवीण की रैंक बहत्तर है, यानी प्रवीण कोई लड़का है जिसका रैंक है क्लास में सेवेंटी टू और उसके ऊपर पैंतालीस लड़कियां हैं, यानी टोटल बहत्तर में अगर पैंतालीस लड़कियां हैं तो लड़के कितने बचे सत्ताईस, यानी कि प्रवीण के ऊपर बहत्तर टोटल विद्यार्थी में से पैंतालीस लड़की और सत्ताईस लड़के हैं, ठीक है। अब पूछ क्या रहा है कि उसके बाद कितने लड़के, तो अभी हम लोग निकाले थे कक्षा में टोटल लड़के कितने थे फोर्टी, तो फोर्टी टोटल लड़के थे और उस और प्रवीण के ऊपर सत्ताईस लड़के, तो प्रवीण के बाद कितने लड़के बचे तेरह। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, तेरह लड़के। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रत्येक श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। तो ये एक सीरीज है जिसमें एक रेगुलर पैटर्न लागू है और आपको पूछ रहा है कि इस पैटर्न के आधार पर नेक्स्ट जो वाट का चिन्ह है उस पर क्या आएगा संख्या। तो इस क्वेश्चन में थोड़ा आप ध्यान देंगे, अगर आपको कोशिश करना है तो एक बार वीडियो को पॉज करके कोशिश भी कर लीजिए। इसमें दो सीरीज का कॉम्बिनेशन है और बढ़ कैसे रहा है तो पच्चीस से पाँच बढ़ के तीस हो रहा है और तीस से पाँच बढ़ के पैंतीस हो रहा है, यानी पैंतीस से एक संख्या छोड़ करके जो नेक्स्ट संख्या आएगा वो आ जाएगा चालीस। और इसी तरह से एक सेकेंड सीरीज है, चौंतीस में पाँच जोड़ करके उनचालीस हो रहा है और उनचालीस में पाँच जोड़ करके जो अब नेक्स्ट संख्या आएगा वो हो जाएगा चौवालीस। तो ये पैटर्न यहाँ पे दो सीरीज का कॉम्बिनेशन है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इस हिसाब से ऑप्शन नंबर ए फोर्टी फोर। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रत्येक श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए। तो ये भी सीरीज का ही क्वेश्चन है, इसमें देखिए क्या पैटर्न चला है। तो थर्टी टू से फिफ्टी एट बन रहा है, यानी बत्तीस अंठावन बन रहा है, छब्बीस ऐड होकर के। फिर अंठावन से बिरानवे बन रहा है, इसमें कितना ऐड हुआ थर्टी फोर ऐड हुआ, घटा करके देख लीजिए। तो अभी इन दो संख्या के बीच में हमें पैटर्न क्या मिला कि छब्बीस से चौंतीस हुआ है आठ जोड़ करके। तो क्या अगला संख्या अगर आठ इसमें जोड़ेंगे यानी फोर्टी टू लेंगे तो क्या ये सीरीज कंटिन्यू रह पाएगा? तो यानी अब यहाँ से आठ जोड़ करके दीजिए फिफ्टी, तो फिफ्टी क्या अगर इस फोर्टी टू जोड़ करके यानी फोर्टी टू जोड़ने के बाद कितना आएगा वन थर्टी फोर, तो क्या वन थर्टी फोर में फिफ्टी जोड़ने के बाद वन एट्टी फोर आ रहा है, तो ये सीरीज कंटिन्यू रह सकेगा। और बाई चांस यहाँ पे आ भी रहा है तो यही सीरीज का कंटिन्यू हो गया, यानी क्वेश्चन का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए एक सौ चौंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें मैट्रिक्स एक दिया हुआ और मैट्रिक्स में एक स्पेस खाली है, यहाँ पे क्या संख्या आएगा वो आपको फील कर रहा है। तो इस तरह का मैट्रिक्स के क्वेश्चन में आप लोग जानते होंगे कि इसमें या तो हॉरिजॉन्टली रिलेशन कुछ रहता है या फिर वर्टिकली कुछ रिलेशन रहता है। तो जो भी रिलेशन हो उस रिलेशन को फाइंड आउट करके यहाँ पे आपको अप्लाई करके ये आंसर खोजना है। बाई चांस यहाँ देखते हैं क्या है, अगर आपको अपना माइंड अप्लाई करना है तो एक बार अप्लाई करके ट्राई कीजिए। यहाँ पे क्या है कि फोर और थ्री जो है तो फोर का यहाँ पे स्क्वायर ले रहा है यानी सिक्सटीन, और प्लस थ्री का क्यूब ले रहा है यानी ट्वेंटी सेवन, और जोड़ करके दोनों को लिख दे रहा है यहाँ पे फोर्टी थ्री हो जा रहा है। सेकेंड में क्या है एट, तो एट का स्क्वायर ले लीजिए फोर्टी सिक्सटी फोर और प्लस टू का क्यूब ले लीजिए एट यानी सेवेंटी टू। अब यहाँ पे क्या है तो सेवन, तो सेवन का स्क्वायर तो फोर्टी नाइन हो गया, और यहाँ पे हम क्या रखेंगे जो कि जो दोनों को जोड़ करके फिफ्टी हो जाएगा, तो यहाँ पे एक रखेंगे और एक का क्यूब भी होता है एक, तो यही ऑप्शन आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये स्टेटमेंट और एजम्पशन वाला क्वेश्चन है, यानी कथन दिया हुआ और पूर्वानुमान आपको लगाना है। जो स्टेटमेंट दिया हुआ बस उसी के आधार पर पूर्वानुमान लगाना, आपको अपने मन से कुछ ऐड नहीं करना है इसमें। जैसे अटेम्प्टिंग टेक्निक को आप एक एग्जांपल से समझ लें। मान के चलिए आपको कोई बोलता है कि कोई आदमी था, किसी घर में गया लेकिन उसके पास चाबी नहीं था और घर लॉक था, तो फिर भी वो अंदर घुस गया, तो आप क्या अनुमान लगाएँ कि या तो ताला तोड़ दिया होगा, ताला तोड़ के अंदर घुसा होगा, या फिर दूसरा गेट होगा। तो इसी तरह से जो लॉजिकल अनुमान लगाया जा सकता है वो आपको लगाना है। यहाँ पे जरा हाल ही में हुए एक सर्वेक्षण के अनुसार अधिकांश जंगल की आग मानव निर्मित है। हाँ तो ठीक है, ये बात बताया, तो ये स्टेटमेंट दे दिया। अब आपको एजम्पशन दे रहा है, उसमें देखना है कि कौन सा एजम्पशन सही हो सकता है। पहला है जंगल की आग प्राकृतिक आपदा नहीं है, तो इस बारे में तो यहाँ पे कुछ है ही नहीं। अधिकतर आग भले ही बता रहा जंग ये है मानवकृत है, लेकिन जरूरी थोड़ी कि जंग प्राकृतिक आपदा होगा ही नहीं, सब मतलब मानव ही करेंगे, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा एजम्पशन है सभी लोगों ने वनों को नष्ट करने का कार्य किया है, तो इसके बारे में भी स्टेटमेंट में कुछ नहीं कहा जा रहा है, तो हम लोग कुछ भी अनुमान नहीं लगा सकते, यानी दोनों जो अनुमान दिया गया वो गलत हो जाएगा। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, न तो एक अंतर्निहित है और न तो दो अंतर्निहित है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रेंडा, ये डिस्टेंस एंड डायरेक्शन का क्वेश्चन है। तो पहले आप डायरेक्शन स्टैंड खींच लीजिए, जैसे ये हो गया, इसमें आप जानते हैं कि ये जो रहता है नॉर्थ रहता है, ये साउथ रहता है, ये रहता है ईस्ट और ये रहता है वेस्ट। अब आइए इसको सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है, ब्रेंडा 40 मीटर दक्षिण की ओर चली, यानी दक्षिण तो इधर है अभी, तो ये 40 मीटर इधर चली, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए 40। और इसके बाद बता रहा है कि वो अपने बाईं ओर मिली और 20 मीटर चली, तो बाईं ओर की तरफ 20 मीटर। आप यहाँ पे एक चीज़ और ख्याल रखें कि साइज़ आप देखते रहेंगे, जैसे ये 40 है तो 40 के हिसाब से आधा होना चाहिए 20, तो यहाँ पे ये 20 मीटर चली। फिर बोलता है वो अपने फिर बाईं ओर मिली, अब बाईं जो इसका होगा वो नॉर्थ की तरफ हो जाएगा और 40 मीटर चली, यानी 40 मीटर ये फिर इसी लाइन पे आ जाएगी। यही लाइन था 40 मीटर का, तो ये और ये बराबर है, तो फिर 40 मीटर इसी लाइन पे आ गई। वह फिर से अपनी दाईं ओर मुड़ी और 25 मीटर चली। अब इसका दायां कौन सा हो जाएगा, जो राइट साइड यानी ईस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे ये 25 मीटर चल रही है, तो ये 25 हो गया।
अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि वह प्रारंभिक बिंदु से किस दूरी पर और किस दिशा में, तो दिशा तो यहाँ से चली थी तो दिशा हो गया ईस्ट, और दूरी कितना हो गया तो ये 20 हो गया और ये 25, तो टोटल डिस्टेंस हो गया 45 मीटर पूरब। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 1। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉबिन एक खंभे के सामने खड़ा था, खंभे की छाया उसके दाहिनी ओर गिरी, यदि वह सुबह का समय था तो वह किस दिशा की ओर था। चलिए फिर से एक डायरेक्शन स्टैंड बना लेते हैं, इसको भी डायरेक्शन स्टैंड पे बनाते हैं। तो खंभे की छाया उसके दाहिनी ओर गिरी, सुबह का समय बता रहा है तो यानी ये जो ईस्ट है तो हमेशा छाया जो बनेगा वो वेस्ट की तरफ बनेगा, यानी इस तरफ बनेगा अगर सुबह का समय है। शाम का समय रहता है तो छाया बनता है ईस्ट की तरफ। तो अब क्या कह रहा है कि खंभे की छाया उसके दाहिनी ओर, यानी कह रहा है कि कोई खंभा अगर इधर था तो उसका छाया दाहिनी ओर था, छाया तो हमेशा वेस्ट की तरफ बनेगा, तो मान के चलिए छाया ये इधर बना, और ये जो डायरेक्शन है वो रॉबिन के दाहिना है, यानी रॉबिन इस तरफ खड़ा होगा तभी इसका दाहिना है, यानी रॉबिन का फेस किधर हो गया, साउथ की तरफ। और क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, समय था तो वह किस दिशा की ओर था, तो क्वेश्चन का आंसर यही पूछ ही रहा है कि साउथ किस दिशा में खड़ा था, तो ये था साउथ की तरफ खड़ा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दिया हुआ है तीन खंड में और आपको कंक्लूजन निकालना है। तो आप देखिए कि ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे बनाएंगे, ये एक डायरेक्शन में रख देंगे सारे को। ये जो मैथमेटिकल्स मार्क है इसे क्या बोलते हैं, ये या तो छोटा है या फिर बड़ा, ग्रेटर देन और लेस देन। तो इसको आप लोग सिर्फ डायरेक्शन सेम कर लेना है। तीन स्टेटमेंट दिया हुआ है, तीनों को डायरेक्शन को आपको सेम करना है। और सेम हम कैसे करते हैं, तो जो कॉमन होता है उसको सेलेक्ट करते हुए, जैसे इसमें और इसमें देख लीजिए कॉमन है एम, तो पहले हम इसे उठा ले, यानी यहाँ पे क्या रख, कर, कर रखा है कि M is less than P, तो ये इसका मतलब यही हुआ ना कि P is greater than M, M अगर छोटा है तो पी बड़ा है एम से, यही हुआ इसका मतलब। और अब देख लीजिए, अब इसको सेट कीजिए तो M is greater than equal to T लिख रखा है, तो यहाँ पे आप सेम डायरेक्शन है तो सेम लिख दीजिए P M is greater than and equal to T. और एक और स्टेटमेंट है S is greater than T, तो ये इसको आप ऊपर शिफ्ट नहीं कर सकते तो इसको यहीं पे रहने दीजिए। अब देखिए कंक्लूजन क्या पूछ रहा है, तो पहला पूछ रहा है एस इक्वल टू पी, चूँकि एस इस लाइन में है ही नहीं तो हम कैसे बता सकते हैं कि एस और पी बराबर है, तो पहला कंक्लूजन जो हो जाएगा वो सीधा गलत हो जाएगा। दूसरा है T is less than P, T less than P पूछ रहा है तो, तो हाँ यहाँ पे देखिए कि टी जो है वो एम के बराबर या छोटा है, तो और एम जो है वो पी से छोटा है, तो जब एम ही पी से छोटा हो गया तो टी भले ही बराबर हो जाए एम के, छोटा तो हो ही सकता है या फिर बराबर भी हो जाएगा, फिर भी पी से छोटा ही रहेगा, यानी दूसरा जो ऑप्शन है कंक्लूजन वो सही हो जाएगा। इस हिसाब से आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, तो यदि केवल निष्कर्ष दो सही अनुसरण करता है, यानी ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट फिगर वाला क्वेश्चन इसमें बता रहा है कि कौन सा आदमी किस कैटेगरी का है और आपको खोजना है जो आंसर में पूछा जा रहा है। तो पहला क्या है कि ब्रीथ क्रिकेट खेलने वालों को दर्शाता है, दूसरा है त्रिभुज जो है फुटबॉल खेलने वाले को दर्शाता है, और तीसरा जो है वॉलीबॉल खेलने वाले को दर्शाता है वर्ग। और पूछा जा रहा है कि कौन सा क्षेत्र क्रिकेट और फुटबॉल वाले खिलाड़ी को प्रतिनिधित्व करता है लेकिन वॉलीबॉल वाले का नहीं। तो आप यहाँ से देख लीजिए कि क्या आप कह रहा है कि वृत्त जो है क्रिकेट खेलने वाला, तो हाँ ये इस एरिया में रहना चाहिए जिसके बारे में पूछा जा रहा है। दूसरा है कि फुटबॉल खेलने वाले खिलाड़ी, तो फुटबॉल खेलने वाला का प्रतिनिधित्व करता है त्रिभुज, तो त्रिभुज यानी इस एरिया में भी रहना चाहिए। तो इस दोनों का कॉमन एरिया होगा ये पाँच। और पूछ रहा है कि जो वॉलीबॉल नहीं खेलता, अगर इस फोर फिगर को लेते हैं तो ये ऐसा हो जाएगा जो तीनों गेम खेलता है, लेकिन आपको पूछा जा रहा है कि वॉलीबॉल नहीं खेल रहा है, तो इस हिसाब से क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, फाइव। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये मिरर का क्वेश्चन है, ये फिगर दिया हुआ है, अगर यहाँ पे दर्पण लगाया जा रहा है तो इस, इसका प्रतिबिंब कैसा बनेगा ये पूछा जा रहा है। तो दर्पण में क्या होता है कि सिर्फ उल्टेगा, तो उल्टेगा तो ठीक है, ये जो फिगर है ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है, ये फिगर अब यहाँ पे ऐसे हो जाएगा, ये अपने जगह पे, क्योंकि ऊपर नीचे वाला तो चेंज होगा नहीं, क्योंकि ऊपर मिरर नहीं लगा है, तो ये ऐसे ही रह जाएगा, ऐसे ही रह जाएगा, और जो बॉर्डर है वो बॉर्डर रह जाएगा। तो ऐसा फिगर किसमें है, तो ऐसा फिगर है ऑप्शन नंबर बी में। तो क्वेश्चन का आंसर वही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये आकृति दिया हुआ है और ये पूछ रहा है आपसे कि इस फिगर में किसमें ये आकृति मिल रहा है। तो आप इसको ट्राई कीजिए एक एक करके। इसमें तो आपको कहीं से भी नहीं दिख रहा है, ये ऐसे ही छट गया। इसमें भी कहीं भी नहीं, ऐसा आकृति बन ही नहीं सकता है, ये भी छट जाएगा। और इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान से देखिए, लेकिन कहीं भी इधर भी इसमें भी कहीं भी ऐसा फिगर नहीं बन सकता है। लेकिन जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है इसमें ऐसा फिगर बन सकता है, और कहाँ बनता है ये आपको देखना है। तो देखिए हम दिखाते हैं कैसे बनता है। तो इसमें देख लीजिए फिगर कहाँ पे, शायद अब आपको क्लियर हो गया होगा। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही गणितीय ऑपरेटरों का चयन करें। इसमें आपको फिर से यही जो ग्रुप्स दिया हुआ है इसको अब रख करके अब चेक करना है कि कौन सा फिट बैठता है। इसमें मैंने कई बार टेक्निक बताया कि पहले आप भाग को बेस बनाइए, क्योंकि भाग का जो रहता है वो इंटीजर कट पूरा पूरा कटने लायक जगह पर रखना पड़ेगा। तो आप पहला जगह पे देख लीजिए, जैसे छप्पन और सात के बीच में भाग आ सकता है, तो ठीक है, तो पहले ऑप्शन को ही पहले ट्राई कर लेते हैं। तो जब ऑप्शन नंबर एक को इस क्वेश्चन में रखेंगे तो आपका क्वेश्चन ये बन जाएगा। बस बोर्ड मास का फॉर्मूला लगा करके देख लीजिए। यहाँ पे क्या हो जाएगा, पहले भाग की क्रिया होती है तो सात से भाग देंगे तो ये हो जाएगा आठ प्लस ये हो जाएगा चार यानी बारह, और माइनस यहाँ पे आठ छः अड़तालीस को आप घटाएंगे तो क्या तीस आएगा? नहीं, तो पहला जो ऑप्शन है ये नहीं होगा। फिर आप थर्ड ऑप्शन को अप्लाई कीजिए, थर्ड ऑप्शन में भी भाग पहले स्थान पे है। तो जब आप तीसरे ऑप्शन को क्वेश्चन में रखेंगे तो क्या हो जाएगा, आपका इक्वेशन ये रह गया। अब इसका बोर्ड मास के हिसाब से कैलकुलेशन कीजिए तो पहला क्रिया होगा भाग का, ये यहाँ पे हो जाएगा आठ इंटू फोर यानी बत्तीस, और फिर माइनस आठ प्लस सिक्स। तो यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, पहले जोड़ का क्रिया होगा बत्तीस छः अड़तीस, और अड़तीस में से आठ घटा तो क्या हो जाएगा तीस, यानी इक्वेशन बैलेंस हो गया। तो क्वेश्चन का आंसर यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर ब्रदर को ये लिखा जाता है तो स्कूल को क्या लिखा जाएगा? तो यहाँ पे आपको ये पोजीशन के हिसाब से पहले कोडिंग देख लेना है। तो बी का सेकंड पोजीशन है जो बन गया है छः, फिर यहाँ पे देख लीजिए आर, आर का अट्ठारह है पोजीशन और जो बन गया है बी यानी बाईस बन गया, फिर यानी प्लस चार, फिर ओ का पोजीशन है पंद्रह जो बन गया है एस यानी उन्नीस बन गया, यानी फिर प्लस चार प्लस चार। तो यही पैटर्न है प्लस चार प्लस चार का। तो आप यहाँ पे अप्लाई कीजिए प्लस चार का पैटर्न। तो यहाँ पे फर्स्ट है स्कूल, तो स्कूल का पोजीशन उन्नीस और जब प्लस चार कीजिएगा तो ये हो जाएगा डब्लू। अब देखिए तो ऑप्शन में देख लीजिए, ऑप्शन में सब में पहला पोजीशन पर डब्लू है, फिर सी, तो सी का पोजीशन है तीन और जब प्लस चार कीजिएगा तो ये हो जाएगा सात यानी जी, जो कि सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर एक में ही है। तो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इस हिसाब से ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति माता, पुत्र और पुत्रियों का प्रतिनिधित्व करती है? तो इसमें तो ये बहुत आसान है कि माता में पुत्र और पुत्री दोनों आ जाएंगे, तो ऐसा तरह का जो क्वेश्चन ऑप्शन होगा वो आंसर हो जाएगा आपका। तो ऑप्शन नंबर सी इस हिसाब से क्वेश्चन का सही आंसर है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में एक नए क्वेश्चन पेपर के साथ मुलाकात होगी। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर इस तरह के और वीडियो आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।